दोस्तों, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपना चैप्टर थर्ड जिसका नाम है fibre to febric. दोस्तों, ये जो चैप्टर है वो क्लास सेवन्थ का है। Chapter third fibre to fabric, इसके साथ आज मैं आपके साथ इसके एक्सरसाइज के सॉल्यूशंस जो हैं उसको डिस्कस करूँगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। Our question first is you must be similar with the following. आप इन सभी, इन दोनों को जानते हो। Baa Baa Black Sheep have you any wool. आप ये एक पोएम है Baa Baa Black Sheep have you any wool, ये आपने L K U K G class में पढ़ी होगी। सेकंड है हमारी Mary had a little lamb which fleece of the lamb. दोस्तों ये भी एक पोएम है जो कि आपने यू के जी या फर्स्ट में पढ़ी होगी। चलिए देखते हैं इसमें पूछा क्या गया है। आंसर द फॉलोइंग हमारा ए है which part of the black sheep have wool. यहाँ पर पूछा गया है कि ब्लैक शीप जो है उसके कौन से पार्ट पर वुल होती है। चलिए देखते हैं आंसर क्या है दोस्तों। The black sheep have wool on their back, उसके बैक पर, नेक पे, उसकी गर्दन पे, टांगों पे, on both the sides of the body. तो दोस्तों ब्लैक शीप के जो वुल पाई जाती है उसकी बैक, नेक और लेग और उसकी बॉडी के दोनों साइड्स पे पाई जाती है। हमारा सेकंड है what is meant by the white fleece of the lamb. तो दोस्तों यहाँ पर लैम के वाइट फ्लीस से हमारा क्या तात्पर्य था, क्या मतलब था। The white fleece of the lamb means long hair of. तो दोस्तों वाइट फ्लीस का मतलब था long hair. White fleece of the lamb का मतलब लॉन्ग हेयर ऑफ इट, मतलब उसके लंबे लंबे बाल थे। चलिए अपना क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। Which what is meant by the following terms. तो दोस्तों यहाँ पर हमको डेफिनेशंस पूछी गई हैं, चलिए देखते हैं। पहली पहली डेफिनेशन है दोस्तों हमारी रियरिंग। रियरिंग क्या होता है? रियरिंग मैंने दोस्तों आपको चैप्टर में ही पढ़ाया था रियरिंग क्या होता है कि रियरिंग, रियरिंग में जनरली हम चीज़ों को पालते हैं। अगर हम किसी भी चीज़ को पालेंगे तो उसको खिलाना भी पड़ेगा और उसकी देखभाल भी करनी पड़ेगी। चलिए देखते हैं। The process of bringing up of the animals. हम ब्रिंग रियरिंग में करते क्या हैं कि एनिमल्स को लेकर आते हैं। ब्रिंगिंग का, ब्रिंगिंग अप का मतलब होता है दोस्तों लालन पोषण। ब्रिंगिंग अप का मतलब होता है लालन पोषण। The process of bringing up the animals, हम रियरिंग में एनिमल्स का लालन पोषण करते हैं। किसके लिए करते हैं? उन पे से यूजफुल थिंग्स पाने के लिए। जैसे कि हम गाय पाल रहे हैं तो उस पर से हम दूध लेंगे, तभी तो गाय पाल रहे हैं, वरना हम गाय को क्यों पालने लगे। तो इसी को हम रियरिंग बोलते हैं दोस्तों। अब नेक्स्ट डेफिनेशन है दोस्तों शियरिंग की। शियरिंग क्या होता है? The process of removing the removing the fleece of the sheep. दोस्तों जब हम जो फ्लीस का दोस्तों मतलब होता है हेयर, फ्लीस का मतलब होता है हेयर। दोस्तों यहाँ पर कहा गया है कि रियरिंग शियरिंग क्या होता है कि शियरिंग में हम करते क्या हैं कि जो शीप की जो फ्लीस होती है उसको रिमूव करते हैं with the thin layer of skin from its body is called shearing. दोस्तों शियरिंग में हम जनरली शीप की जो फ्लीस होती है उसको रिमूव करते हैं, इसी को हम शियरिंग बोलते हैं। दोस्तों नेक्स्ट डेफिनेशन है हमारी सेरीकल्चर।
The rearing of silk worm for obtaining silk is called sericulture. दोस्तों सिल्क को ऑब्टेन करने के लिए पहले करते क्या थे, उन सिल्क को वॉर्म को पालना पड़ता था। अगर हम सिल्क वॉर्म को पाल रहे हैं तो उस, उस, उसी को हम क्या बोल रहे हैं दोस्तों, रियरिंग बोल रहे हैं। और रियरिंग मैं आपको बता चुका हूँ कि रियरिंग में हम लालन पोषण करते हैं। तो दोस्तों करते क्या है, सेरिकल्चर होता क्या है, the rearing of silk worm for obtaining silk is called sericulture. Sericulture में हम सिल्क वॉर्म को सिल्क की प्राप्ति के लिए पालते हैं, मतलब सिल्क को हम कहीं से लेकर आएँगे, इससे अच्छा तो हम सिल्क वॉर्म पाल लें और उसको वहाँ से हम ले सकते हैं और इसी को सेरिकल्चर बोलते हैं। तो दोस्तों हमारा क्वेश्चन सिक्स है, make a sketch of the two stages in the life history of the silk moth which are directly related to the production of silk. तो दोस्तों यहाँ पर हमको दो स्केचेस बनाने थे जो कि सिल्क मॉथ की लाइफ हिस्ट्री से जुड़े हुए हैं। तो दोस्तों हमने फिगर ई और एफ बनाया है। देखिए दोस्तों कोकून कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है, कुछ इस प्रकार का हमने ये कोकून बनाया है और ये है a developing moth inside a cocoon. तो दोस्तों ये कोकून है, देखिए ये कोकून है और कोकून के अंदर ये क्या है दोस्तों, ये मोथ, डेवलपमेंट ऑफ मोथ, यहाँ पर मोथ का डेवलपमेंट हो रहा है दोस्तों। क्वेश्चन सेवन्थ है हमारा, out of the following which are the two terms related to the silk production. दोस्तों हमने चैप्टर पढ़ा है, उसमें, अ, हमने चैप्टर पढ़ा दोस्तों, तो ऐसे कोई दो टर्म्स बताने हैं जो कि सिल्क प्रोडक्शन से रिलेटेड हों। चलिए देखते हैं। पहला है हमारा सेरिकल्चर, फ्लोरिकल्चर, मोरिकल्चर, एपिकल्चर और सिविल कल्चर। तो दोस्तों सिल हिंट भी दे रखी है यहाँ पर, चलिए हिंट को पढ़ते हैं। Silk production involves cultivation of mulberry leaves and rearing silk worms. और दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, scientific name of mulberry is Morus alba. दोस्तों देखिए यहाँ पर सेरीकल्चर हमने पढ़ा था, सेरीकल्चर क्या होता है और एक मोरिकल्चर, ये दोनों हमने चैप्टर में पढ़े थे और यही सिल्क प्रोडक्शन से रिलेटेड दो टर्म्स हैं। कौन कौन से, सेरीकल्चर और मोरिकल्चर। दोस्तों ये पेपर में आ सकता है ये वाला जो क्वेश्चन है, scientific name of mulberry is, यहाँ पर साइंटिफिक नेम बताना है हमारे हमको। मलबेरी, मलबेरी लीव्स पर जो, जो सिल्क वर्म्स जो रहते हैं वो, वो रहते हैं, मलबेरी लीव्स पर सिल्क वर्म रहते हैं। तो साइंटिफिक नेम ऑफ मलबेरी, तो मलबेरी का साइंटिफिक नेम क्या होता है दोस्तों, मोरुस अल्बा। क्या होता है, मोरुस अल्बा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। The silk worm is a, silk worm क्या है, एक कैटरपिलर है, एक लावा है, लार्वा है। चूज द करेक्ट ऑप्शन, तो हमको इसमें से करेक्ट ऑप्शन बताना है। तो हमारा ऑप्शन फर्स्ट है ए सिर्फ कैटरपिलर है, क्वेश्चन सेकंड है बी सिर्फ एक लार्वा है, ऑप्शन थर्ड है हमारा बोथ एंड बी, लार्वा और कैटरपिलर दोनों, या फोर्थ इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसमें हमारा जो ऑप्शन जो राइट है वो है बोथ ए एंड बी। इसमें बोथ ए एंड बी इसलिए है क्योंकि दोस्तों जो सिल्कवर्म होता है, हमने चैप्टर में पढ़ा था, सिल्कवर्म को हम कैटरपिलर भी बोलते हैं और लार्वा भी बोलते हैं। हमारा question third, which of the following does not yield wool. इनमें से कौन सा जो होता है वो हमको वुल नहीं दे सकता? याक, याक तो हमको वुल दे सकता है दोस्तों। कैमल, हमने चैप्टर में पढ़ा था कि कैमल भी हमको वुल दे सकता है। गॉट, गॉट भी वुल दे सकती है। वुली डॉग, दोस्तों यहाँ पर वुली लग रहा है तो आप ये मत समझना कि वुली डॉग हमको वुल दे देगा, नहीं, वुली डॉग हमको वुल नहीं दे सकता। तो दोस्तों इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है वो है वुली डॉग। अब question number fifth, given below is a sequence of steps in the processing of wool, which are the missing steps at them. दोस्तों हमने चैप्टर में प्रोसेसेस पढ़ी थी और उन प्रोसेस को हमको एक लाइन से लिखना है कि कौन सी प्रोसेस पहले होती है, कौन सी प्रोसेस बाद में होती है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले शेयरिंग, फिर डैश, फिर सॉर्टिंग, फिर डैश। चलिए देखते हैं दोस्तों, शेयर की शेयरिंग के बाद हम करते क्या हैं, स्कोरिंग। क्या करते हैं दोस्तों, स्कोरिंग। तो यहाँ पर आएगी हमारी स्कोरिंग, शेयरिंग, स्कोरिंग, सॉल्टिंग। फिर शेयरिंग के बाद सॉल्टिंग करते हैं और सॉल्टिंग के बाद पिकिंग ऑफ बर्ड्स। बर्ड्स क्या होता है दोस्तों, fluffy fibres, small fluffy fibres होते हैं। कभी आपने देखा होगा कि जब हम स्वेटर जो पहनते हैं उसमें कुछ कुछ ऊपर जो बॉल्स सी आती हैं ना, उन्हीं को हम बर्ड्स बोलते हैं दोस्तों। क्या बोलते हैं, बर्ड्स। तो दोस्तों वो क्या, शेयरिंग, फिर उसके बाद स्कोरिंग, फिर सॉल्टिंग, फिर picking of burrs, picking of burrs के बाद डाइंग, उनको रंगते हैं हम, और डाइंग के बाद लास्ट में रोलिंग, उनको रोल करके रख देते हैं। और क्वेश्चन नंबर एट, इसमें दोस्तों मैचिंग करनी है। कॉलम फर्स्ट इधर है और कॉलम सेकंड इधर है। चलिए देखते हैं। पहला है स्कोरिंग। स्कोरिंग को दोस्तों हम किससे मिलाएंगे, क्लीनिंग शियर। स्कोरिंग हमने पढ़ा था ना, क्या होता है स्कोरिंग में कि उसकी जो फ्लीस होती है वो क्लीन की जाती है, उसको साफ किया जाता है स्कोरिंग। और second mulberry leaves, mulberry leaves में क्या आएगा दोस्तों, फूड ऑफ सिल्क वर्म। तो दोस्तों मलबेरी लीव्स पर जो सिल्क वर्म होती है वो, वो रहती भी हैं, वो रहती भी हैं वहीं पे। सिल्क वर्म, सिल्क वर्म जो होती है मलबेरी लीव्स पर रहती भी हैं और उनका भोजन भी है। और हमारा तीसरा है याक। याक का आएगा वुल यील्डिंग एनिमल, क्योंकि दोस्तों याक जो होता है वो हमको वुल भी देता है। कोकून का आएगा दोस्तों यील्ड सिल्क फाइबर। हमने चैप्टर में पढ़ा था कि जो कोकून, जो हमको silk fibre, silk, silk fibre जो मिलता है वो हमको कोकून से ही मिलता है दोस्तों।
चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। Give below is a crossword puzzle based on this lesson. Use hints to fill the blank spaces with letters and complete the words. तो दोस्तों चैप्टर में हमने कुछ शब्द, कुछ वर्ड्स पढ़े थे, कुछ सेंटेंसेस पढ़े थे, उसी के ऊपर ये कुछ पजल्स दिए हुए हैं जो कि आपको सॉल्व करने हैं। चलिए देखते हैं। यहाँ पर लिख रहा है down across, throwing washing, animal fibre, long thread like structure, keeps warm, it leaves are eaten by silkworms, hatches from egg of moth. तो दोस्तों हमको करना क्या है यहाँ पर, यहाँ पर हमारा सबसे पहले है थ्रो वॉशिंग। तो दोस्तों वॉशिंग हमने पढ़ा था, वॉशिंग, वॉशिंग से एक डेफिनेशन है स्कोरिंग। क्या है दोस्तों स्कोरिंग। तो दोस्तों हम यहाँ पर स्कोरिंग सर्च करेंगे, देखिए S C O you are, यहाँ पर हम लिख देंगे S C O U R I N G, ऐसे करके ये आपको फिल करना है। एनिमल फाइबर सिल्क, ऐसे करके ये हमको फिल करना है।